friends and welcome to my channel so friends मैं हूँ सेचन सुकला और आप देख रहें A to J ट्रैक्टिकल so friends आज का जो experiment है वो 11 physics का experiment no.3 use of spirometer मतलब spirometer की help से हम क्या करें इसी भी substance का लाइक यह substance का इसका इसका surface का curvature measure कर सकते clear और यह हमारे पास है वो spirometer इस spirometer की help से हम क्या करेंगे इसका curvature का surface measure करेंगे so चलो मैं experiment फटा फट स्टार्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कैसे होगा एक और चीज मैं आपको बता दूँ कि आपको कहीं जाने की जुरत नहीं है मैंने यहाँ पर chemistry और physics के सारे experiment इस channel पर upload किये आप जाएए और playlist चेक आउट किजिए और आपको जो भी help फूर है उससे help लिजिए और अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर share किजिए चलो मैं आपके लिए practical क्या करता हूँ 11 chemistry का experiment number 30 स्पेरोमेटर स्टार्ट करता हूँ सो फ्रेंड्स यह है आपका experiment number 3, use of spirometer इसमें basically हम क्या करते हैं कि हम इस instrument का use करके इसको spirometer बोलते है इसका use करके किसी भी किसी भी substance का क्या कर सकते हम लोग surface measure कर सकते हैं जैसे कि हम इसका surface क्या है curve है अगर किसी का curve surface रहता है यह basically curve mirror और यह मेरे पास plane mirror और है थो हम फिरो्मिटर के बारे में यह शीरो आपको different uh यह हमारे ठीक हो गानों यह से करते पहले आपको इस फेरो्मिटर को लेना है और यहांपर पे पूछा है find the average distance between the legs, so यह हमारे legs है, 1, 2, 3 हमारे क्या legs है, हमें इसका average distance find out करना है, A1, A2, A3, so कैसे find out करना है, मैं आपको यह बदा देता हूँ, आपको एक page लेना है, clear, आपको एक page लेना है, ऐसे आपको एक page लेना है, यह जो आप ferometer देख रहें, इसको ऐसे रखना है, और इसको हलका सा press करना है, हलका सा क्या करना है, आपको press करना, मतलब ऐसे आप press कर सकते, अब जैसे इसको press करेंगे, इसके 3 dot बन जाएंगे, यहाँ पर, क्या बन जाएंगे इसके तीन डॉट आपको दिख रहे होंगे यहां पर एक दो तीन डॉट दिख रहे हैं अब इसको स्केल के हेल्प से क्या करना है आपको जॉइन कर देना है मैं इसको यहां से यहां जोइन कर देता हूं यहां से यहां जोइन कर देता हूं और यहां से यहां जोइन कर देता हूं अब ये तीनो लाइन पर मैंने क्या कर दिया है यहाँ पर जॉइन कर दिया अब आपको A1, A2 और A3 लिखना है तो A1 आपका क्या है पता है A1 तो आपको सेंटिमेटर इसको मापना है तो यहाँ से लिखे यहाँ था कि 3.2 थके तो A1 आपका कितना जाएगा 3.2 A2 कितना है जाएगा अब मैं दूसरे दूसरा लेंथ मेजर कर लेता हूँ यहाँ पर यह बिशिकले कितना है 3.1 है A3 मेजर कर लेता हूँ यह वाला लेंथ है A3 हमारा है 3.2 अब हमें तीनो का क्या करना एवरेज निकालना है A1, A2, A3 तो आपको मिल जाएगा 3.1 मतलब average कैसे निकालोगे 3.2 प्लस 3.1 प्लस 3.2 divided by 3 कर दोगे आपको मिल जाएगा 3.1 value of one division on the main scale यह तुम्हें find out करना है तो आपको बता दो कि यह आपका main scale होता है यह जो उपर वाला क्या होता है आपका main scale होता है ठीक है यह इसको बोलते circular scale यह उपर वाले को क्या बोलते है circular scale और यह वाला जो दिख रहा है इसको बोलते है main scale यह वाले को क्या बोलते है main scale तो आपको क्या पुछा है value of one division on the main scale तो main scale में हमारी कितनी value है यह भी मैं आपको बत दिखा देता हूँ यहाँ पे देख रहे है 00—1, 00.2, 00.3, 00.4 यह यहाँ पे 0.5 आपके जैसे scale में होता है तो यहाँ पे कितना जाएगा 0.1 cm अब number of division on the circular scale circular scale पे आपको देखना ही कितना number of division है तो आप देख रहे 10, 20, 30 यह कितना गया 100 तक तो कितना लिखोगे यहाँ पे 100 कितना लिखोगे यहां पर 100 उसके बाद क्या बोला है डिस्टेंस दिस्टेंस त्रू बीच दस क्रू एडवांस ऑन दा में स्केल इन रोटेशन आप दस सर्कुलर डिस्टेंस तो सर्कुलर डिस्टेंस कितना ले रहा है यह 0.1 पर 0.2 पर 0.1 का इसमें जो अंतर है वो होते ज बान का इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो बैसिकली लिस्ट काउंट इंपॉर्ट्टेंस कितना है तो आपको P divided by N करना है P होता है Pitch और आपको बता दू कि Pitch क्या होता है यहाँ यह D by N करना है आपको D कितना होता है 0.1 और N number of rotation इसमें कितना है So number of rotation given to the circular scale So basically यह कितने बार घूमेगा एक बार में यह एक ही बार घूमेगा पूरा एक rotation complete करने में यह पूरा एक ही बार घूमता है So यहाँ पर number of rotation given in circular scale कितना लिख सकते हो 1 उसके बाद आपको क्या पूला है P is equals to D by N तो D आपको कितना 0.1 और circular scale में कितना rotation होता है एक complete करने में एक rotation एक बार rotation करोगे तो 100 पूरा complete हो जाता है तो इसको किस से 0.1 को 1 से divide करके तो आपको मिल जाएगा 0.1 cm ही मिल जाएगा List count यह सबसे जादे important इसका आप ध्यान रखिए कैसे find out करोगे बताता हूं list count List count में आपको क्या करना है आपका जो pitch है Pitch of the screw कितना आया है बताओ 0.1 आया है तो आपको 0.1 को आपको क्या करना है n नमबर से divide करना है n आपका कितना है 100 अब इसको 100 से divide करोगे तो आपको मिल जाएगा 0.001 cm ठीक है तो चलो मैं यहां पर plane mirror ले लेता हूं यह मेरे पास और plane mirror ठीक है अब आसको आपको क्या करना है फेरोमिटर कोई स्पय मातना है आपको आप आपको क्या करना है यहां पर दिखना है की तीनों लेक श्रोटनों Cake निख tip को टच करना चाहिए तो हमें कैसे पता चले parecer कि इस ने टच किया कि नहीं डच किया हैं अब इसके इंदर ना एक पीपर का स्ट्रिप पास कीजिए अगर यह पास होता है तो इसका मतलब क्या यहां पर टच नहीं हो रहा है अगर आप में स्केल के रीडिंग लिखने है कि हमारी में स्केल पर रीडिंग कितनी है तो मैं आपको बता देता हूं कि यह होता है आपका में स्केल यह क्या होता है आपका में स्केल तो में स्केल पर रीडिंग कितनी जारी है 0.1 कितना जार है में स्केल पर रीडिंग आपको दिख रहा यहां पर किता दिख रहा है यह दिख रहे है यह जो circular scale है न यह main scale पर कहां पर touch कर रहे है 0 के just उपर touch कर रही है clear तो 0 यह circular scale है और यह main scale तो circular scale कहां touch कर रहा है 0 के just उपर यहां पर देखो 0.1 पर तो आपका main scale reading कितना आजाएगा 0.1 0.1 cm clear 0.1 क्या जाए का cm अब coincident division on this circular scale तो coincident division कहाँ पर coincident कर रहा है तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ यह 70 है यह 75 है और 75 के बाद 76, 77, 78 यह basically 78 पर है मतलब यह main scale ना circular circular को 78 पर क्या कर रहे है coincident करें आप मतलब यह main scale और circular scale पर कहाँ coincident करें 78 पर तो मैं यहाँ पर क्या लिख दूँगा 78 ठीक है अब circular scale reading को हमें क्या करना list count से multiply करना तो आपका C आ जाएगा तो 78 in 0.001 देखो हमें यहाँ से list count मिला यह आ जाएगा आपका friend 0.075 अब आपको a और c कैसे करना है यह हो गया a और यह हो गया c तो 0.1 को आपको plus करना है 0.078 के साथ में तो कितना आ जाएगा आपको 0.175 x आपको mean निकालना है यह मैं आपको बाद में बताता हूँ चलो आपको मैं दूसरी reading दिखाता हूँ क्योंकि दूसरा reading पर आपको निकालना है तो आपको वापस से यह लेना है वापस से आपको यह रखना है clear अभी यह क्या कर रहा है थोड़ा सा उपर नीचे हो गया तो आपको एक कैसे adjust करना है आपका यह जो है पहरे तीनो legs adjust होने चाहिए तो मैं यहां पर तीनो legs को यहां पर adjust कर दिया अब मुझे क्या करना है यहां पर कि मुझे देखना है कि यह अच्छे से adjust है कि नीच वाला तो इसको मुझे घुमाना है ठीक है अब इसको strip pass करना है यहां पर अगर यह strip pass हो जाता है तो फिलाल यह pass नहीं हो रहा है, इसका मतल़ पर feedback चुका है, तो अब इसकी reading देखते कितना है, तो main scale पर हम लोग देखेंगे, यहाँ पर कितना आ रहा है, main scale पर same आ रहा है, 0.1, 0.1 आ रहा है main scale पर, और circular scale पर कितना आ रहा है, circular scale पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यह 80, 81, 82, 83, 84, तो मेरा main scale reading कितना था, 0.1 cm, इस पर 87 आया था, अब आपको 87 into least count करना है, तो least count करोगे, तो 87 into least count हमारे कितना 0.001, तो आपको मिल जाएगा 0.087 cm, और A और C को आपको add करना, यह आपका A रहा है, यह आपका C रहा है, तो आपको मिल जाएगा 0.187, अब mean कैसे निकालना है friends, तो means आपको पता ही है कैसे निकालना होता, दोनों को add करोगे, तो जब आप दोनों को add करोगे ना friends, 0.193, तो यहाँ पैस जाएगा 0.193, ठीक है, कवेचर of surface find out करेंगे, और same way सी आपको करना है, तो चलो मैं फटा-फट find out करता हूँ, यह मेरे पास curvature है, यह थोड़ा सा ना, इसमें आप देखेंगे, तो यह थोड़ा सा, इसका surface area थोड़ा सा नीचे है, मतलब यह curve type का mirror है म मेरे पास, अब हम इसका find out करेंगे, ठीक है, मैं spherometer को रखूँगा, ठीक है, यह तीनो legs basically इसको अच्छे से touch कर रहे है, यहाँ पे, अब beach वाले को मुझे touch कराना है, तो मैं क्या करूँगा, उपर वाले को हलका हलका घुमाऊंगा, तो यह नीचे जाएगा, ठीक है, अब साथ यह beach वाला जो है, वो touch कर चुका है, अगर नहीं समझ में आ रहा है, तो आप strip pass करके देख लिजए, यहाँ पर, मैं strip pass करता हूँ, यहाँ पर, ठीक है, यह strip मैंने pass किया, और यह pass नहीं हो रहा है, इसका मतलब, क्या है, कि यह सही से position है, यहाँ पर, आप एक और काम कर देखा, जिसे देखे, यह मेरा तीनों में से कहीं भी pass नहीं हो रहा है, ठीक है, यह कहीं भी pass नहीं हो रहा है, फिलाल यह perfect है, अब हम क्या करेंगे, अब इसका reading देखेंगे, यह होता है, यह होता है, हमारा circular scale, और यह होता है main scale, ठीक है, तो main scale में देखेंगे reading कहा गई है तो basically यह गया है 0.1 पर है यहाँ 0.1 पर है क्योंकि यह जो circular scale है वो main scale को 0.1 पर coincident कर रहा है circular scale की reading कितनी है circular scale की तो वो है हमारा 40, 41, 42 कितना है यहाँ पर 42 ठीक है यह रहा circular scale और यहाँ पर कितनी reading आ रहे है 40, 41 और 42 कैसे मुझे चल रहा है 42 कैसे मुझे पता चल रहा है 42 क्योंकि यह जो main scale है यह circular scale को जहाँ पर touch कर रहा है जिस point पर वही आपको reading not down करने तो यह मेरा 42 आ रहा है तो यह है main scale आप आपको मैंने रहाता है 42 आपको list count से multiply करना पड़ाता है तो 42 into 0.001 करोगे तो आपको मिल जाएगा 0.042 cm अब आपको क्या करना है A और C को प्लस करना यह A है और यह C है तो 0.1 plus 0.0142 करोगे यह दोनों को प्लस करोगे तो आपको मिल जाएगा 0.142 अब आपको वैसे आपको आप इसमें स्ट्रिप पास कीजिए यह पास किया मैंने नहीं पास हुआ यह भी पास नहीं हुआ अब बीच वाले में पास करते पास होता है क्या तो चलो मैं बीच वाले में पास करके देखता हूं यहां पर तो यह स्ट्रिप पास किया तो यह देखो यह बीच वाले में भी पास नहीं हो रहा है इसका मतलब यह सही है अगर नहीं सही रहता तो आपको क्या करना पड़ता आपको उपर से हलका या फिर घुमाना पड़ता सर्कुलर वे में चाहे इदर घुमाओ इदर घुमाओ तो नीचे जाएगा उदर घुमाओ तो उपर जाएगा ठीक है तो अ जो ढसका सरकुलर स्केल यह 30 है यह 35 है और यहां पे क्या 36 मतलब यह जो यह वाला है जो में स्केल में स्केल यह 36 क्या कर रहा है क्या करarna entvy त्क है यह क्का कर देखो 30 डी कि 35 और यह 36 पर क्या कर सको कोईंसी रहा हुआ तो यह आपका कोईंसी डेंट रीदिंग सर्कुलर स्केल पर कितने आ जाएगे 36 और में स्केल पर आपका जो रीडिंग है जीरो पॉइंट ही लिग्या पदेखें 10 दिक कितना जो गए 0.2 कितना यह था 0.1 cm यहाँ पर कितना यह था 36 इसको लेस काउंट से multiply करोगे तो 0.036 cm आ जाएगा ए प्लस एक करोगे यह आपका ए है और आपका सीस को आड़ करोगे तो 0.136 मिल जाएगा अब आपको मीन निकालना है क्या का निकालना है mean और यहाँ पर H क कैसे निकालोंगे एक स-y करोगे तो यह इससे क्या कर दो क्या चाएगा एक स्कीव याख और ऊस्तिया उसको यहाँ पर पूट करना है आप स्विलस आप य कैसे निकालेंगे यह दोनों को क्या करेंगे प्लस करेंगे तो 0.142 प्लस 0.136 और इसको करेंगे हम लोग divided by 2 तो जब आप इसको divided by 2 इसको में rough कर देता हूँ मैं यहीं पर कर देता हूँ 0.142 प्लस 0.136 divided by 1.36 divided by 2 तो आपको मिल जाएगा कितना 0.278 इसको divided by 2 करेंगे तो आपको मिल जाएगा 0.139 अब आपको क्या करना X-Y तो यहाँ पर मिल गया 0.139 अब आपको क्या करना X-Y मतलब X में से Y को आपको घटाना है मतलब आपको क्या करना 0.193-0.139 तो आप अगर इसको माइनस करोगे तो आपको मिल जाएगा 0.054 अब आपको value यहाँ पर रख देना R के R is equals to A square A आपको यहाँ से मिल जाएगा 3.1 का square divided by 6 into H की value कहाँ से मिलेगी आपको 0.054 प्लस 0.054 H है divided by 2 करना आपको आप इसको पूरा calculate करोगे आपको मिल जाएगा 29.66 0 प्लस आप इसको divide करेंगे आपको मिल जाएगा 0.225 आप आप आड करेंगे तो आपको मिल जाएगा 29.885 यही आपकी value रहेगे radius of curvature of spherical surface 29.885 cm आप लोगों ने देखा experiment number 3 मैंने spherometer बहुत यच्छे से आपको explain किया है सारी reading आपको बताएगे आप चाहिए तो वो reading लिखे है और आप अपने से भी calculate कर सकते है आपके लिए बहुत सारी वीडियो बनाने के लिए तो थैंक्यू